पीपल के पतवा पर लिख दी दिल की बात, आई है हवाएं लेके मोदी जी का साथ। मोदी जी को चुनाव में अपने सारे दिल के दर्द बताऊंगा, अपनी बेरोजगारी दूर भगाऊंगा। अरे बाप रे बाप, ये फोन किसका आ गया? प्रियंका, प्रियंका गांधी, गांधी, प्रियंका गांधी जी। अरे बाप रे, प्रियंका गांधी जी का फोन आ गया। हाँ प्रियंका दीदी, किस लिए फोन किया है मेरे पास? मैं तो, मैं तो मोदी जी का आदमी हूँ, अंध भगत। <laughs> किस लिए फोन किया मेरे पास, जल्दी बताओ, मेरे को यहाँ जड़ी बूटी पीसनी है।
लेकिन मैंने पहला ऐसा प्रधानमंत्री देखा है,
पहला प्रधानमंत्री देखा है? अरे प्रियंका जी, इससे पहले तुमने मनमोहन सिंह को नहीं देखा था क्या? उससे पहले कौन था? उससे पहले भी मनमोहन सिंह जी था, उससे पहले आपके पापा जी थे। अच्छा, तुमने लगता है पूरे विश्व में पहला ऐसा प्रधानमंत्री देखा है जो शेर का सीना है छप्पन इंच का। <laughs> अरे ऐसा क्या देख लिया तुमने हमारे नरेंद्र मोदी जी सर में, नरेंद्र मोदी शेर में, जो तुम यहाँ भाषण दे रही हो? जल्दी बताओ मेरे को, आखिर क्या देखा तुमने?
जो आपके सामने आकर रोता है कि मुझे गाली लग रही है।
अच्छा, वो मोदी चाचा भाषण में तो बहुत रोता है, ये तो तुम ठीक कह रही हो। वो जब भी भाषण देने आता है चुनाव के टाइम पर रोता रहता है। ए, भाइयों बहनों, ये कांग्रेस पार्टी मेरे को इतनी गालियां देता है, इतनी गालियां देता है। अच्छा, अब मेरे को पता चल गया ये चुनावी झमला है जिसमें वो आकर हमारे दिल को, हमारे दिल को मोह लेता है। दिल दीवाने का डोला मेरे मोदी के लिए। अरे तू मेरे को भड़काने की कोशिश करती है, <laughs> पर मैं मोदी का पक्का अंधभगत हूँ, ऐसे तुम्हारे झांसे में नहीं आऊंगा। मोदी रोता है तो इस देश की गरीब जनता को देख देख के रोता है कि मैंने इतनी महंगाई कर दी, फिर भी देश की जनता खरीद खरीद कर माल मलाई खा रही है, मिठाई खा रही है, गाजर पाक बर्फी खा रही है, फिर भी नहीं टिक रही है आराम से। <laughs> ऐसे ऐसे दिमाग लगा रहा मेरा मोदी शेर, रो रहा है, गाली दे रहे हो तुम लोग। राहुल गांधी के बारे में बोलता है मोदी जी कि राहुल गांधी हमको बहुत गालियां देता है। अरे देता है तो मोदी जी अपने छप्पन इंच के सीने में घुसा रखी है सारी गालियां और चुनाव के टाइम पर आकर निकाल देता है। <laughs> यही तो है मोदी शेर। अब तुमको क्यों तकलीफ हो रही है मेरे को बताना जरा।
आपके दुख सुनने के बजाय अपना दुखड़ा आपको सुनाते हैं।
Good question.
ये तो तुमने बिल्कुल ठीक कहा है पड़ता है प्रियंका गांधी जी। ओए ओए ओए, मैं तो नाम भूल गया तुम्हारा। अब तो लगता है तुम्हारी पार्टी में शामिल होना पड़ेगा मेरे को। तुम बिल्कुल सच्चाई बता रही हो। वो अपना दुखड़ा रोता है, कभी हम गरीबों का दुखड़ा नहीं रोता है कि भाई और बहनों सिलेंडर हजार का हो गया है, दो सौ रुपया कम कर दिया चुनाव के टाइम पर। हाँ, अब मेरे को समझ में आ रहा है मोदी जी का झांसा। <laughs> बहुत हमको पागल बना रहा है दस साल से। दो सौ रुपया सिलेंडर में कम कर दिया, पेट्रोल में दो रुपया कम कर दिया। ओए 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 ओए, सब अपना दुखड़ा रो रहा है, हम लोगों का दुखड़ा सुन ही नहीं रहा है। मतलब अपना दुखड़ा रोने आता है हम गरीबों के पास, और गरीबों का दुखड़ा कौन सुनेगा? ए भगवान, कहाँ है तू? जल्दी आ जा धरती पर और प्रकट होके देख हम गरीबों को। कोई नहीं देख रहा हम गरीबों को। ओए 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 ओए, प्रियंका गांधी जी सच्चाई बता रही हो तुम। आगे बताओ और क्या क्या करता है ये मोदी?
और किसी ने उनके ऑफिस में बैठकर एक लिस्ट बनाई है।
किसी ने उनके ऑफिस में बैठकर लिस्ट बनाई है। हाँ, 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 वो हम गरीबों की लिस्ट है, हम गरीबों की। पक्के मकान देगा और वो हमको रोजगार देगा और महंगाई कम करेगा। जी हाँ जी हाँ। हाँ, अब मेरे को पता चल गया मोदी जी चौबीस चौबीस घंटे घंटे जाग करके आखिर करता क्या है। <laughs> हम गरीबों की लिस्ट बना रहा है, किस किस की गरीबी दूर करनी है। कहीं पंद्रह लाख की लिस्ट तो नहीं बना रहा है वो। चुनाव के टाइम पर सबके जनधन खाते में पंद्रह पंद्रह लाख डालेगा। ए कुत्ते चुप, भाग यहाँ से, साले मैं अमीर होने वाला हूँ, निकल, तेरी कोई जरूरत नहीं है। <laughs> ए कुत्ते देख, वो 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 उधर एक बंदर आया, चल चल चल, तू सारी बात मत सुन, वरना तू पूरी पूरे गांव में चिल्ला चिल्ला कर बता देगा कि कि पंद्रह लाख मोदी दे रहा है। अरे सबसे पहले मैं ही जाकर के बैंक में निकलवाऊंगा। और सुन, ये दारू की बोतल ले जा, ले जा, गांव वालों को पिला दिए। <laughs> मैं तो ब्रांडेड ले आऊंगा पूरी पांच लाख की। अरे बाप रे, पांच लाख की मरवाओगे? ए वो लाऊंगा, बोतल लाऊंगा हजार रुपया वाली। चल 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 कुत्ते निकल यहाँ से। हाँ प्रियंका जी, हमारी लिस्ट बन रही है, पंद्रह पंद्रह लाख मिलने वाले हैं हमको, मजा आएगा। वाह अरे वाह मोदी जी, क्या तेरी सरकार है। <laughs>
वो आपकी समस्याओं की लिस्ट नहीं है।
क्या वो हमारी समस्याओं की लिस्ट नहीं है तो फिर बैंगन की लिस्ट नहीं, नहीं मेरा मतलब है फिर क्या बेचने की लिस्ट बन रही है क्या कुछ? अरे बाप रे बाप, दस साल से मोदी के ऊपर विश्वास कर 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 वोट दे रहा हूँ और यहाँ दो हज़ार चौबीस में वोट लेने के लिए भाषण लंबे लंबे फेंक रहा है और प्रियंका गांधी उसकी पोल खोल रही है। ओए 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 ओए, तो फिर किस चीज की लिस्ट बन रही है वो? ए भगवान, हमको तो समझ नहीं आ रहा ये मोदी करता क्या है, सोचता क्या है और चौबीस चौबीस घंटे जाग करके आखिर दिमाग कहाँ लगा रहा है ये? ओए ओए ओए, देश में कोई ऐसी चीज बची है क्या जो बिकी नहीं है? नहीं नहीं, मेरा मतलब है कोई ऐसी चीज है क्या जिससे गरीबों को फायदा होने वाला हो? क्या पता क्या लिस्ट बना रहा है। अरे प्रियंका गांधी, तुम ही बताओ वो कौन सी लिस्ट बन रही है? गरीबों की लिस्ट है या अमीरों की लिस्ट है? हे भगवान, मैं तो पागल हो जाऊंगा। ए कुत्ते, तू कहीं मत जा, यहीं रह, यहीं रह भाई। ये तो चुनावी जुमला है, लगता है अमित शाह जी फिर भाषण देगा। ये एक जुमला है, पंद्रह पंद्रह लाख किसी के खाते में नहीं आते हैं। ओए ओए ओए, मरवा दिया हम लोगों को तो इसने। अरे प्रियंका जी, तुम ही बताओ आखिर किस चीज की लिस्ट बन रही है ये?
तो ये लिस्ट है कि मोदी जी को कितनी बार किसने गाली दी है।
ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ये कैसी लिस्ट बन रही है? गालियों की लिस्ट बन रही है। <laughs> अरे बाप रे बाप, गालियों की लिस्ट कौन बनाता है? ये तो भाई हद हो गई यार। गालियों की लिस्ट बन रही है कि मोदी जी को किसने कितनी बार गाली दी। ओए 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 ओए, ये लिस्ट नहीं बन रही है कि देश में पेट्रोल सौ रुपया लीटर हो गया, गैस का सिलेंडर हजार रुपया का हो गया है, बेरोजगारी में देश की, देश की, देश की, देश की कुछ नहीं, सब रोजगार पर है। <laughs> अरे प्रियंका गांधी जी, तुमको कोई गाली नहीं देता है क्या? क्या तुम अपनी लिस्ट तैयार नहीं कर रहे हो क्या? जब मोदी जी लिस्ट बना रहा है, तुम भी बनाओ। ओहो, लगता है डिजिटल इंडिया में मोदी जी लिस्ट पर लिस्ट बना रहा है। ऑनलाइन मैपिंग डाटे में डालेगा कि मोदी जी को 2014 से 2024 तक इतनी गालियां पड़ी हैं। बाप रे बाप, ये भी डाटा बन रहा है क्या आजकल?
अगर मेरे परिवार को जो गालियां दी हैं इन लोगों ने,
अच्छा, आपके परिवार को भी गालियां दी हैं तो प्रियंका जी आप सो रही हो क्या? मोदी जी 24-24 घंटे जाग करके गालियां नोट कर रहा है और तुम 24-24 घंटे सो करके मोदी मोदी कर रहे हो। <laughs> मैं नहीं बोलता हूँ, ये मोदी जी बोलता है कि देश का बच्चा बच्चा मोदी मोदी चिल्लाएगा और खाने को बिलबिलाए <laughs> बिलबिलाए नहीं नहीं, मेरा मतलब है बिल्ली आ गई, बिल्ली आ गई, सारा दूध पी गई। ए कुत्ते, जल्दी जा, जल्दी जा, घर में बिल्ली आई है, वो बकरी का दूध सारा पी गई। बकरी का नहीं, ऊँटनी का। अरे ऊँटनी का दूध रखा है रसोई में, जल्दी जा, मेरे पिछवाड़े का मेरा पाद सूंघ रहा है तू। भाग यहाँ से, मेरे को गैस की प्रॉब्लम है, मैं फुस्सी फुस्सी पाद मारता हूँ, फुस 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 फुस, ताकि अगल बगल वालों को पता नहीं चले कि ये बम के गोले वाली बदबू, नहीं नहीं, मेरा मतलब है ये गैस सिलेंडर, अरे नहीं यार, ये सीवर की बदबू कहाँ से आ रही है? <laughs> चल भाग जा जल्दी से, देख क्या कोई ऊँटनी का दूध तो नहीं पीगी बिल्ली। अरे प्रियंका जी, तुमने भी तो लिस्ट बनाई है, जल्दी अपनी लिस्ट बताओ, तुमने कौन कौन सी गालियों की लिस्ट बनाई है?
बाबा बाबा बा मालिक, ओ मालिक, थोड़ा झूठ कम बोला करो। ऊँटनी का दूध कभी तुम्हारे बाबूजी ने पिया है? <laughs> बोले रहे हो ऊँटनी का दूध बिल्ली पी जाएगी, अजी कद्दू पी जाएगी, बैंगन पी जाएगी। ये जो डोली दिख रही है नीचे डोली, इस डोली में क्या है? इस डोली में सीत है, सीत। सुबह सुबह जो मांग कर लेके आए थे। तुम्हारे घर में लुगाई है ना बच्चे हैं और तुम दूध की बाट देख रहे हो। अरे मोदी जी, ये पंद्रह लाख के लिए यहाँ जुमला उमला करता है। देखो देखो, अभी पत्ते पीस पीस कर यहाँ भाँग रगड़ रहा है। अरे मैं भाँग रगड़ के पिया करूँ, मैं कुंडी सोटे आला सू। ए मालिक, चुपचाप रहो, मेरे को बोल रहे हो पाद की बदबू, पाद की बदबू। पाद की बदबू नहीं सूंघता हूँ मैं, सुंघाता हूँ। मैं तुमसे ज्यादा पतक्कड़ हूँ, पदड़ पदड़ मारता हूँ, तुमको तो पता भी नहीं चलता, मुँह से भी मारता हूँ। <laughs>
अबे साले चुप रहेगा नहीं रहेगा? दिख नहीं रहा उसका फोन आया प्रियंका गांधी जी का। साले तेरे को पता नहीं कब बोलना है कब नहीं बोलना है, भैंस की तरह यहाँ भव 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 कर रहा है। चुप रह थोड़ी देर। पाँच सूंघ रहा है डोली यार, भैंस तेरे घर में नहीं है। अरे पंद्रह लाख मिल जाएंगे तो लुगाई भी आ जाएगी, बच्चे भी हो जाएंगे, तू थोड़ा सब्र रख। दस साल से मोदी की सरकार हमने बनाई है, क्या पंद्रह लाख लेने का हमारा अधिकार नहीं है? हरामखोर तू मेरी पोल खोलेगा लगता है, घर का भेदी लंका ढाएगा तू मेरी। अरे मेरी लंका मत जला मेरे बाप, मेरे पास सोने की लंका नहीं है, मेरे पास ये कुर्ता धोती लुंगी की लंका है। अगर यही जल गई तो मैं नंगा हो जाऊंगा, नंगा, जंगलों में रहूंगा, जंगलों में, और फिर मोदी से कैसे पैसा मांगूंगा? चुप रह थोड़ी देर तू। हाँ प्रियंका जी बताओ, तुमको गाली दी है तो तुमने कहाँ कहाँ नोट करी है वे गाली?
हम लिस्ट बनाना शुरू करें तो हम किताब पे किताब पे किताब छपवा लेंगे।
ओ भाई ओ भाई, आपको भी इतनी गालियां दी हैं। <laughs> मतलब गालियां पे गालियां देने वाली चर्चा चल रही है। देश में बेचारा गरीब पिस रहा है, इधर से उधर से जाए तो जाए कहाँ, आए तो आए कहाँ। अरे बाप रे बाप, मतलब तुमको भी इतनी गाली दी है, किताब पे किताब पे किताब पे किताब छप जाएंगी। <laughs> रुक जाओ रुक जाओ, मैं अभी अपने मोदी चाचा को फोन करता हूँ। मैं तो अपने चाचा को चाचा से भी ज्यादा बढ़कर मान रहा था, पर मेरा चाचा तो मेरी गोभी खोद रहा है। अभी फोन मिलाता हूँ। यार सारे नशे की ऐसी तैसी हो गई यार, दारू की बोतल भी नहीं खोली अभी तक। रुक अभी मोदी को फोन लगाता हूँ। नरे नरेंद्र मोदी को फोन लगाओ। नंबर उसका क्या है यार? ए कुत्ते, तेरे को पता है? नहीं नहीं, तू कुछ मत बोल कुत्ते, तू चुप रह, तू मेरी पोल खोलेगा। मोदी जी को फोन लगा रहा हूँ, बीच में बिल्कुल डिस्टर्ब मत करना मेरे को।
मोदी जी का नंबर है नाइन नाइन नाइन, कुआरा है मेरा माइंड। हाँ <laughs> मैं अब तक कुआरा हूँ। बाप रे बाप, मोदी जी का नंबर भी कुआरा, मैं भी कुआरा। ओए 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 ओए, ये तो बहुत अच्छी बात है। टिलिलिलिल, हाँ हाँ घंटी गई घंटी गई। हेलो, अरे मोदी जी, ओए मोदी जी, ये प्रियंका गांधी बोल रही है। तुम मोदी जी खाली यहाँ जुमला देते हो, लिस्ट वाली गालियों वाली लिस्ट बनाते हो। अरे गरीबों के, बेरोजगारी के हकों की लिस्ट बनाओगे या अपनी गालियों की लिस्ट बनाओगे?
आज दुश्मन को भी पता है,
दुश्मन को दुश्मन न करे मोदी जी ने ऐसा काम किया है। नहीं नहीं, अरे बाप रे बाप, ये मोदी जी मेरे को बहुत याद आ रहा है। दुश्मन न करे दोस्त ने ये काम किया है, उम्र भर का साथ हमारे साथ जिया। अरे बाप रे बाप, गाना भी भूल गया हूँ। अरे मोदी जी दुश्मन को क्या पता है, ये प्रियंका गांधी दुश्मन नहीं है, हमारे देश के, देश के, देश के युवा है। बोल रहे हो दुश्मन को भी पता है, जरा क्या पता है बताना मेरे को।
ये मोदी है,
अरे हाँ हाँ, दस साल से सुन रहा हूँ मोदी है, मोदी है, मोदी है, मोदी है, पर मोदी कर क्या रहा है? <laughs> खाली बस मोदी है मोदी है के नारे लगाए, इससे हमारा पेट भर जाएगा, रोजगार मिल जाएगा, महंगाई चली जाएगी। अरे मोदी जी हम गरीबों के बारे में कुछ सोचो। ये प्रियंका गांधी तुम्हारी पोल खोल रही है, बोल रही है मोदी जी जब भी चुनाव आता है गालियों का जुमला लेकर के बैठ जाता है। जुमला नहीं, गालियों की लिस्ट, लिस्ट लेकर आएगा, बोलेगा कांग्रेस ने इतनी गाली दी, उसने इतनी गाली दी, बस खाली गाली का ही रोना रोता है। रोजगार का, देश में महंगाई का रोना नहीं रोएगा, गालियों का रोना रोएगा। <laughs> अब क्या कहना चाहोगे तुम प्रियंका गांधी जी को? लाइन पर है अभी टेलीफोन की, समझे तुम?
घर में घुसकर मारता है।
क्या ये मोदी है घर में घुस के मारता है? <laughs> मोदी जी तुम भी ऐसी ऐसी बातें करते हो। सुन लिया प्रियंका जी, ये मोदी है घर में घुस के मारेगा। तुम्हारे पास तो घर है पर मेरे पास तो घर नहीं है। जिसका घर नहीं है उसको रोड पे मारोगे या पहले घर दोगे उसके बाद मारोगे? <laughs> अरे मोदी जी क्या बात है तुम्हारी, मजा आ गया। अरे प्रियंका गांधी जी, मोदी जी गुस्सा हो गए हैं, अब सीरियस में ले लो। अब तुम मोदी जी की ये गाली वाली लिस्ट फिस्ट की बातें मत करो। मोदी जी को गुस्सा आ गया ना तो छप्पन इंच का सीना बढ़ करके छप्पन छप्पन दूनी छप्पन फलाना दिखाना, मरे बाप रे बाप, छप्पन गुना दो कितना होगा? अरे मेरे बाप ने नहीं पढ़ाया, वरना आपने पंद्रह लाख अभी तक ले लेता। चलो आप ही बताओ प्रियंका जी, मोदी जी घर में घुस के मारेगा तुमको, अब क्या कहोगे तुम?
हिम्मत करो मोदी जी, मेरे भाई से सीखो। मेरा
गुड क्वेश्चन, भाई से सीखो। <laughs> अरे मोदी जी, ये प्रियंका गांधी बोल रही है, हिम्मत रखो मोदी जी, इतनी जल्दी से आग बबूला मत हो, छप्पन इंच का सीना मत फैलाओ। प्रियंका गांधी बोल रही है राहुल गांधी से कुछ सीखो, वो ऑस्कर यूनिवर्सिटी इंग्लैंड से पढ़ के आया, पढ़ के, समझे? तुम बोलते हो कि मेरी पढ़ाई वढ़ाई नहीं हुई है। दोस्तों, मैं पहले रेलवे में चाय बेचता था। अरे मोदी जी, ये सब भाषण अब नहीं चलेंगे। राहुल गांधी जाग चुका है, उसके साथ इसकी बहन प्रियंका गांधी जाग चुकी है। देखो क्या बोल रही है, मेरे भाई से कुछ सीखो। <laughs> मतलब मोदी जी के शेर को भी कुछ सीखने की जरूरत है। मोदी जी शेर को तो सारे दाव आते हैं, मोदी जी शेर तो पेड़ पर भी चढ़ जाता है। <laughs> और क्या कुछ कहोगे मोदी जी? नहीं नहीं, प्रियंका गांधी जी तुमको और कुछ बोलना है जल्दी बोलो, उसके बाद मेरे को मोदी जी से सीक्रेट बातें करनी है। जल्दी तुम बात करो और फोन काटो, जल्दी बताओ और कुछ बोलना है तो।
घबराओ मत मोदी जी, ये सब सहना पड़ता है।
अरे बाप रे बाप, ये क्या देखना पड़ रहा है मेरे को? जीना यहाँ मरना यहाँ, मोदी जी तेरे सिवा जाना कहाँ। मोदी जी तू जब चला जाएगा, गुजरात में तू फिर से बस जाएगा। ये राहुल गांधी आ जाएगा, मोदी जी तेरी याद मुझे तड़पाएगा। मोदी जी तेरी सरकार चली जाएगी जब मैं बहुत रोऊंगा मोदी जी। अरे प्रियंका गांधी जी तुमको कुछ और बोलना है? मेरा दिल दुखा दिया तूने। अरे मैं तो भांग रगड़ रहा था, ओ मैं भांग रगड़ के पिया करूं, मैं मोदी जी का भिखारी हूँ, नहीं नहीं मोदी जी का दासी हूँ। मैं दिन रात हाथ से रगड़ता हूँ भांग, हरे हरे पत्तों की ताजा ताजा, नशे में टल्ली रहता हूँ और दिन रात मोदी मोदी सहता हूँ। नहीं नहीं सहता नहीं हूँ, मोदी मोदी करता हूँ। <laughs> लगता है दिल की बात जुबा पर आई गई। अरे प्रियंका गांधी तुमको कुछ और बोलना है? मेरा मोदी जी आग बबूला हो गए।
मेरा भाई कहता है गाली क्या, मैं गोली खाऊंगा इस देश के लिए।
ये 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 होता है मोदी सरकार, नहीं नहीं ये होता है राहुल गांधी सरकार। बोल रहा है मैं गाली भी खाऊंगा और गोली भी खाऊंगा। वाह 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 वाह, दिल जीत लिया प्रियंका गांधी जी तुमने। ओए मोदी जी, मोदी जी, देखा देखा कितना बड़ा दिल और रहम दिल है आपको। कांग्रेस पार्टी ने दो चारों ने गाली क्या दे दी, आपने तो लिस्ट तारीख तैयार कर दी। <laughs> और थोड़ा सा प्रियंका गांधी ने क्या बोल दिया कि राहुल गांधी।
से कुछ सीखो। तो आप बोल रहे हो घर में घुस के मारूंगा। अरे बाप रे बाप, मोदी जी तुम तो बहुत गुस्सा करते हो। आप चिंता मत करो, सारा क्रेडिट आपको जाएगा, क्योंकि 2010 नहीं 2014 से लेकर 2024 तक जो देश में विकास हुआ है, श्री राम जी का मंदिर बना है, वो सारा मोदी जी की देन से हुआ है। क्या हुआ मोदी जी, खुलकर नहीं बोलते, इसलिए देश की जनता ज्यादा चिल्ला चिल्ला बोल रही है।
मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए।
अरे ऐसे कैसे क्रेडिट नहीं चाहिए मोदी जी, हमारे श्री राम जी का मंदिर आपकी देन से बना है, और चाहे देश में काम हो ना हो, हमारे राम जी का मंदिर बन गया, वही हमारे लिए ठीक है। अरे मोदी जी, इन गरीबों को क्या समझाएं, इनको ये नहीं पता कि 2014 में तुम्हारा बच्चा 5 साल का था तो 2024 में तुम्हारा बच्चा कितने साल का हो गया, इनको पता नहीं है। अरे 15 साल का तुम्हारा बच्चा हो गया, आज 15 साल का तुम्हारा बच्चा स्कूल में जाता है तो कितनी फीस लगती है, 5 साल का जाता तो, तो कितनी फीस लगती थी। थोड़ा सा कॉमन सेंस की बातें हैं, थोड़ा सीखो। और खाली मोदी जी को बदनाम करने से काम नहीं चलेगा। मोदी है तो मुमकिन है। अरे मोदी जी ने सारा ऑनलाइन डाटा कर दिया, जो गरीब का हक रोड पर ये बीच में मार लेते थे ना, अब वो गरीबों का हक कोई मारता नहीं है, सीधा डायरेक्ट उसके बैंक खाते में आता है। अरे मोदी जी, इनको समझाना और बिहार पैदल जाना दोनों बराबर हैं। <laughs> तो ठीक है Modi ji, hello hello Priyanka Gandhi, hello.
बिल्कुल।
लगता है मोदी जी प्रियंका गांधी ने फोन काट दिया। <laughs> जब जब मोदी जी की तारीफ करता हूँ तो फोन काट दिया प्रियंका गांधी ने। अच्छा मोदी जी, अब फोन रखता हूँ, मैं यहाँ चटनी पीस रहा था धनिए की, सारे धनिए की चटनी मेरे कुर्ते पर लग गई। लो भाई खर्चा बढ़ गया, अब सरफ इतना महंगा कैसे लाऊं? नहीं नहीं, मेरा मतलब है सरफ बिल्कुल सस्ता है, 10 रुपए का पैकेट आता है। <laughs> ठीक है मोदी जी, अब मैं फोन रखता हूँ। ये, ये, ये इधर दवाई रखी है, दवाई भी पीनी है और रोटी भी पाथनी है, क्योंकि लुगाई नहीं है ना, 15 लाख दोगे तो लुगाई लाऊंगा। <laughs> तो ठीक है मोदी जी, फोन रखता हूँ। बाय मोदी जी, बाय।